बिस्मिल्लाय रख्म icons whatever last lecture में हमने purchase के उपर कफी दिधा काम प्रम कर लिए हुआ था जिसके मने कन तो piS को fill up 壓 year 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 clumsy week हमारे जो मैंन काम रहता था वो यह था हम क्वांटिटी इंसर्ट करें तो हमारी टोटल प्राइस कल्कुलेट हो जाए और जब हम डिसकाउंट डालें तो नेट टोटल पॉपलेट हो जब नेट टोटल हमारी चेंज हो उसे हमारी ये टोटल जितनी भी वैल्यूज है इसके अंदर जितनी भी रोज आए उन्स तमाम का सम्ज हो हमारे पार टोटल में आजाए फिर हम अगर कुछ आजिस आजिस आड करें डिसकाउंट लेस करें तो नेट टोटल जो हमारा फॉटर है फार्म का उसको एफेक्ट करें तो इस पर हम हमारे अन्बाउंड कॉलम से तो इसको हम एक्जी जूट करते हैं यह हमारे अन्बाउंड कॉलम से जिन में हम यहां पर फॉर एग्जम्पल नहीं लेखता हूं को इक वैल्यू उठाए अब हमारे पास क्वांटिटी जो है वो जीरो नहीं है तो इसमींज यह नल है बोनस क्वांटिटी भी नल है और डिसकाउंट भी नल है तो सबसे पहले तो हमने अब हमारे यह जो कॉलम्स है उनको हमने डिफाल्ट वैल्यू देनी है तांके जब हम उनकी कल्कुलेशन कर रहे हूं प्लस माइनस कर रहे हूं तो नल वैल्यू पास हम ना हो तो उसके केक्शन के बास मैं यह आपे चाहल देता हूँ column.default value equal to 0.00 मैंने इस time को copy कर लिया same यही चीज हम करेंगे sale में यही चीज हमारे उजाएगी quantity में but with a single value इंटेगर है bonus quantity में गी single discount में double के साथ तो यह हमने default values देगी हैं कि जैसे हमारा form magnitude हो तो हमारे पास यहां पर default values आगा है ठीक होगे पहला account दूसरा पास जो हमने करना है वो यह है कि मैं एक event create करता हूँ grid view 1 और उसको मैं टैप आप हूँ जो मेरे custom unbound cell है data column data है उनका एक event बना देते हैं अच्छा अब यहां पर हमारे पास अगर आप parameter पर गोर करें तो दो parameter है पहला parameter sender जो कि obviously इसी बात है कि grid view होगा दूसरा parameter है e, e हमें क्या क्या देता है e हमें देता है column हम किस column के उपर बात कर रहे है या जो भी source है उसकी row index ठीक है यह दूर चीज़े हमें return करता है तो मैं क्या गरता हूँ हमने total net total को calculate करना है तो मैं एक private subroutine बना लेता हूँ get total value और इसमें हमें क्या क्या चाहिए view as a grid view ठीक है और उसके बाद जो हमारा e dot क्या था list source row index जो का integer होना चाहिए क्या है integer है तो मैं यहाँ पर देवेता हूँ row index as a integer ठीक है और स्री इसका मैं क्या रेता हूँ function यह function हमें return करेगा as a decimal value ठीक है यह double value और यहाँ पर मैंने क्या करना है total calculate करना है कि इसकी base के ओपर quantity multiply by purchase price तो मैं दो value पर ले लेता हूँ with the price price is equal to 0.0. quantity as decimal equal to 0.0 means कि इसकी इसकी अग्राइट कर्मा स्रीट वारीट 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 रेखिट वारीट वारीट पर लेखिट रेधिट वैपर points में वो value इसमें आ सकते हैं ठीक है तो मैं करता हूं purchase price equal to जो भी हमारा view है dot यहां पर हम करेंगे क्योंकि row index हमारे पास आ ठीक है तो मैंने उसका row index उस view का ले देना है view dot get list source row cell value तो list source हमारे पास जो है वो basically row index है जो भी वहां से आ रहा है और column हमारा जो है वो है column purchase price इसकी हमने value उठाई और value हमने देजी purchase price को ठीक हो कहा है same next मैं जगता हूं quantity equal to view dot get list source value row index of column quantity यह values मैंने देजी और मैंने से कहा return कर दो क्या चीज़ purchase price multiply by quantity यह हमारा return हो जाएगा जो हमें total value return करेगा ठीक हो गया next यही काम हम कर लेंगे इसी तरह का एक और function बना लेंगे आप चाहे एक ही function तो दोनों काम कर लें get net total value view as a grid view or row index as a integer as a decimal यह हमें return करेगा तो same इसी तरह से मैं यहां पर यही काम कर लेता हूँ दो हमारे पास आ जाएंगे अब net total में क्या होगा purchase price multiply by quantity और minus हो जाएगा equal to zero यहां पर मैं कर जाएता हूँ discount rupees यहां पर minus हो जाएगा तो discount जो है वो decimal point के साथ होगा तो मैं कर जाएता हूँ discount rs equal to view dot get list source value row index gamma column discount जो भी value है वो यहां पर आजाए discount में हमें क्या return हो जाए return हो जाए जो हमारा purchase है वो multiply हो जाए quantity के साथ and then minus हो जाए discount rs यह हमारे net total की value हमें return कर जाएगा ठीक हो गए जी यहां तक अब यहां पर हम आते हैं यहां पर जो भी हमारा view आ रहा है चीक है center में जो भी value आ रही है उसके हम try casting करेंगे उसको view में convert करेंगे क्योंकि हम get total और get net total को call करेंगे तो हमें view की value चाहिए यहां तो यह है कि यहां पर मैं object लूँ और बाद में इसको convert कर लूँ यहां पर try cast कर लूँ दौनों किसे में या फिर मैं direct यहीं पर try cast कर लूँ view as grid view equal to try cast send grid view जी मैंने try cast कर लिया फिर उसके बाद मैंने condition लगा दी if e.g मेरा column है column.field name जो column name जो भी आप रखने चाहें column name मेरा क्या है जी column total है control x मैंने यहां पर आया मैं double code में जी अगर column field name जो है वो column total है क्योंकि हमने इसका field name column total ही रखा हुआ है and also e.is get data equal to 2 है उस case में यह क्या करें e.value equal to value उसमें डाल दे कौन सी get total value अब get total value जो हमारा function आपको दो चीजन चाहिए इसका view view मैंने center से जो आरा था उसको try casting कर लिया उसकी great view के में जो मैंने view जो जो row index है वो है हमारा e.list source row index जीक है else if यही का मैंने कर लिया e.column.fieldname equal to and also e.is get data अब जूसरा column हमारा का स्वहन सा अचा net total का तो मैंने इस column के name को यहां पर डाल लिया net total के अंदर यहां पर मैंने इसे कह जिए e.value इस column की जो value है वो हो जाए get net total से call कर ले view of e.list source index तो यह हमारे पास एक आ गया total value और दूसरे आगी net total value यह हमने दे दिया जो हमारे custom unbound column था उनका data यह उनको हमने दे दिया जैसे ही हमारी fields change होंगी data changing होगा purchase, sale में, quantity में, bonus में तो यह वाला event fire होगा यह event check करेगा कि अगर field name column total है क्योंकि दो हमारी जो है वो custom bound unbound दो columns है हमारे पास तो जब यह call होगा तो वो check करेगा अगर वो total की value है तो उसमें total वाली detail से calculate करके लिए अगर वो net total है तो net total calculate करके लिए है ठीक है मैं इसको execute गता हूँ और हम देखते हैं के हमारे total और net total वो populate हुए टेने होगा purchase पर आपने हम purchase open किया मैंने यह यह पर दिया tablet वो इजी मैंने एक tablet उठाली मैंने quantity जी दर्स ठीक है तो मेरी total भी पॉपुलेट होगी और net total भी पॉपुलेट होगी यह बोनस के साथ इसको कुछ भी चेंज नहीं होगा क्योंके बोनस के कुछ फर्ग में पड़ता total price को पर और मैंने इसके discount देजिए 7.50 तो मेरी जो total है वो 597.50 और जो net total है वो 590 अब यह सारी values जैसे जैसे मैं add करता जाओं for example मैं यहां पर add कर देता हूं कुछ और भी और चुल प्राओं यहां पर आज कर देता है हम 3 mg tablet ठीक है अच्छा अब जैसे जैसे यह net total आता जाए तो यह net total जो है 8.296 जैसे जैसे net total आता जाए तो हमारे यहां पर तमाम का sum जो है वो हमारे पास total में आता जाए ठीक है इसके दो तरीका कर रहे हैं जा तुझा है मैं के इसके ओपर loop लगाँ loop लगाने के बाद मैं तमाम की तमाम values को एक variable में डामता जाओं दूसरा तरीका कर यह है कि मैं इस grade का photo on करूँ और photo के उपर summary ले लूँ कि मैं जिसी चीज़ को मैंने sum यह count करना है मैं वो ले लूँ तोहांके मुझे यहां पर grade के नीचे ही पता चलता रहा है कि मेरा total गया है ग्रेड कंट्रोल का जो task है यहां पर आता हूं मैं इसे कहता हूं show footer तो यह हमारे को footer आ गया उसके बाद में इसके designer एक्जीक्यूट करता हूं पहला footer में ले ले लेता हूं मैं इसको कोड़ा साइस कम कर रहता हूं जो जो हम change करें वो आपको साथ के साथ नजर आती रहे कि हम क्या करने जा रहे name के ओपर मैं चाह रहा हूं कि मुझे यहां पर एक footer में detail आज़े जिसमें just total लिखा हूँ तो मैं name की summary collection में जाऊंगा यहां पर एक add है already none के साथ तो मैं इसको यहां पर जा रहेता हूं total की इसका display text होगा total just column जाए ठीक है okay किया मैंने एक काम कर दिया उसके बाद मैं जाता हूं quantity के ओपर quantity में यहां पर हमारे पास क्या आ जाए तो तो उसका sum आ जाए जो भी quantity हमने डाली है यहां पर हमारे पास sum value आ भी इसी तरह bonus का हमारे पास type sum आ जाए कि कस्टम डिस्प्ले हो गए है ठीक है तो इस वह यहां पर आ नहीं रहता मैंने कस्टम किया तो यहां पर just total लिखाव आएगा quantity के नीचे quantity के sum आ जाएगा bonus quantity के नीचे bonus quantity के sum आ जाए और हम उसको set कर देते हैं कि हमने यहां पर इसका display text जो है sum equal to साथ में लिखा आ रहा जो ना है इसी तरह जो total है total का भी हमने कह दिया के sum आ जाए total का और यहां पर लिखावा आ जाए साथ में rs rs with numeric two decimal point same इसी तरह discount का sum आ जाए और इसके साथ भी लिखावा आ जाए rs rupees ठीक है और net total का भी sum आ जाए और इसके साथ भी लिखावा जाए rs यह हमारी होगी summaries यहां पर total आ गया quantity का total आ जाएगा bonus quantity का total आ जाएगा rs का total का sum आ जाएगा discount का sum आ जाएगा net total का sum आ जाएगा जाएगा का मैं होगी stock direction geek जाएगा जाए हमाया अ जाए फाकता कि templ baa जाएगा काtechn का ह्टरका जाएगा जाएगा हम आ जाएगा जाए लिखति आ है जाएगा जाएगा इसकि लिख को Значит आँँ हो पाकता आ जाएगा तो टोटल वाला कॉनम है इसकी भिस हो 100 होजा है, भी के अर्वरस है यूशा है बनुस्वंकिकर 20 हो जाए, बनुस्वंकिक्यों में आपने चुआ है 75 पॉंटिटी यहाब वो इस इसकी साइज ही कर लिए ठीक हो गया और उनको हम दुआ साथ है ठीक है एक्जिक्यूट करते हैं देखते हैं कि इसके क्या चेंज आता और हमें इसमें मजीद क्या काम करना पड़ेगी कि हम तोल समरी को कब कभ़ो में अपडेट करने की बेड़ेगी जा ते उसमें ठोड़ी से मिस्ट कल्कुलेशन होतने तो हम आपको आसे डील करें यहाब हम डेक्ताब को भी टैबलेट कर लेता हैं कुँन करते डाल देता हैं 200 इसको हम एड़ कर लिखते हूँ 350 quantities यह हमारे पस total जो है वो तब तक अपडेट नहीं होता है जब तक हम इसको next row में चले जाता है यह row final नहीं होता है तो for example यह problem create करेगा यहां पर मैंने tab को click किया मैंने quantity डाल दे 10 और मैं direct यहां पर आया तो यहां ते क्या working fine करेगा हमारे पास यहां पर आजागी net total यह हमारे total discount अगर यहां पर मैं discount add करता हूँ for example मैं इसमें add करता हूँ 31 rupees और इसमें यहां पर add करता हूँ 2.60 चीक होगा तो यह हमने discount add किया तो discount add total और अगर मैं bonus values रता हूँ तो 5, 3, 5, 7 यहां बोनस quantity डाल दी तो bonus quantity calculate होगा यहां पर just total लिकावा रहा हूँ चीक होगा यह हमारा होगा जी summary से related की यहां हमें summary शूब हो रही है यहां पर net total calculate हो रहा है वहीं कर ले तो यहां पर हम इसे कहते हैं if e.column.summary.text.start with क्योंकर में शूरू में इसमें एक डाल दी है value rs.withspace ठीक है या rs कर रहे है ठीक है अगर start with rs से हो रही है तो क्या करे me.txt जो हमारा total है उसके text में आ जाए string.format क्या चीज़ 0 में value आ जाए numeric with two decimal point यह मैंने एक format बना लिया कि मेरे 0 में value आ जाए जिसकी format हो numeric with two decimal point तो मैंने दे लिया e.column.summary.text.substring क्यूंकर rs से एक start हो रहा तो उसकी हमें शुरू के जो तीन ये चार characters है वो नहीं चाहिए तो उससे आगे की हमें value ये हमने total को text के जिए जब हमारा column net total change होगा तो इस case में हमारी summary जो है वो हमारा text box है total का वो change है simple as that. तो जैसे ही मेरी ये price change हुई ये value change होगा ठीक होगा अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं यहां पर charges डाल दूँ for example 200 तो ये discount sorry जो net total है वो change होगा तो टोटल के change होने पर total भी change होगा है net total change होगा ठीक है अब हम करेंगे कुछ काम ऐसा कि इन दोनों के enter press होने पर next column पर move पगया पहला तो ये में कर दूँँ कि मैं enter press करूं कि वो next के चलाएगा अच्छा मैं चाहता हूँ कि मैं इसकी text change होने पर ठीक है मेरा इसका और इन तीनों का text change होने पर मैं net total के text change पर edit text change पर साथ हमें जोड़ देता हूँ txt discount dot edit value change के उपर txt charges dot edit value change के उपर यह क्या करें मैं dot txt net total dot text equal to हमारे जो values हैं कौन कौन से मैं उसे कहता हूँ 3 variable ले ले टेंस sample करने के लिए 0 को पहला total के उसके बाद discount rs और उसके बाद charges as a decimal चीज़े equal to 0.0 equal to 0.0 and end में equal to 0.0 ठीक होगे जीज़े अब यहां पर मैं करता हूँ के total को मैंने value assign करने हैं तो मैं काऊंगा total equal to convert dot to decimal me dot txt total dot text तो मैं करने हैं discount rs equal to convert dot to decimal me dot txt discount dot text तो मैं करने हैं 1234te NETTOTAL dot text חנו तो मैंने हैं मैं करने हैं txt net total dot text забation तो मेरा net total चार्जिस कोई भी भी वैल्यू आजा जाए, नेट कोटल में जब भी इन तीनों में कोई भी वैल्यू चैंज हो तो मेरा net total चैंज हो जाए तो कोई सेम्पल है कोई मुश्कल नहीं लग रही है, मेरे हैं से कहफे सेम्पल वे है अगर यह मुश्य हूँ ओके इंपुर्वार नाट एनफ कुरेक्ट पर मेच तो हम इसको start में किन्केड़ेट वैल्य स्टार्ट में फनल होगी तो मैं try cache में यह तीन और वैली उस डाल देता हूँ कि फार्म को लोड होने तो बाखी काम बाद में करेंगे और यही काम फिर हम फिर हम फॉर्मैटिंग पर भी कर सकते हैं अगर net total की format थोड़ी से गढ़बढ हुई तो फिर हम इसको system.format के फ्रोड भी करेंगे बिलुकुल दोनों फरक आई इसमां भी 00 और इसमां भी तो यहां पर हम करेंगे यह कि यहां पर हम total.text to ispro ctrl x और नहीं आप ले आपा ठीक है subString 0 और उसको numeric with.toString और इसको कर लेते हैं Convert.toDecimal with.toString भी आसथी है यहां पर हमारे पाफ यह बला है subString 0.toString देसमार में भी और इसमारे को पास होगी 0.toString किया तो इसको 0000 करते क्या जूसरा उसके लएब हम tricast भी कर सकते हैं decimal.tricast तो उस केस में हमारी problem वोट सकती है यहां पर भी में करते हैं, string.focnet, double quote, zero numeric with two decimal point, comma, and this. ठीकिए जो भी value है, उसको with two decimal point है, let's see, देखते हैं, किनल नहीं भी होता, तो यह हमारे लिए फिला लेतना ज़रूरी नहीं है, फिलाल हमारे लिए ज़रूरी है कि काम करना चाहिए और हम इसे आगे move करें. अके, let's make it, to, asan recipe लेकिए, I'll try to ask a truth. अके, dim, कहेजिए हमारे पास, net total as a decimal equal to zero dot zero, मैं यहां पर करता हूँ, जो हमारा decimal dot try pass, try pass कौन सी value है, जिसको हम करना चाहरे है, वो value है, इसको हम करना चाहरे है, कामा इसका output हमें चाहिए, net total में, अगर वो convert कर पाएगा, तो, ठीक होगे, जो देगा, अगर वो convert कर पाएगा, तो, output value, zero देगा, अगर convert कर पाएगा, तो output value देगा, ठीक होगे, जी, all set, zero, zero, let's start, यहां पर हम करता है, tablet, 400 mg, 150 quantity, that's good, fine, all working, okay, अच्छा, यहां पर मैं आता हूँ, और मैं इसको कहता हूँ, कि मैंने charges डाल दिये, 62 है, तो 37.50, ठीक है, जैसे ही मैंने charges डाले, है, तो वो charges इसमें add होगे, यह 100 होगे, और मैं 100 का discount डाल देता हूँ, जैसे जैसे मैं value change का पजार हों, तो growth ने आते जा लिया, यह 100 का discount कर लिया, is that clear, यहां तक हमारी almost चीज़ें जो है, वो clear होगी है, हमारे पास summary आ गई, हमारे पास total आ गया, net total आ गया, line total आ गया, line net total आ गया and blah blah, अब हमने करना यह है, कि user जब save पर click करें तो यह सारा data save हो जाए, new and reset पर सारा कुछ empty हो जाया और अली हो जाया, उस कितनी जुरत में आप कर सकते हैं, यहां पर data save हो जाया, अब save क्या क्या हो, वो date check करें, date null नहीं होने चाहिए, मार्क चीख आ रहे है, null भी हो तो कोई इश्यों नहीं है, supplier का name null नहीं होने चाहिए, हम कि supplier से यह काम की चीज़े, stock ले रहे हैं, ठीक है, और हमारे इस invoice की body में कौन-कौन सी items आए, तो उसके बाद हमना total क्या बना, यह सारे चीज़ें और जो भी उसकी new purchase price आई है, वो purchase price जो हमारा stock table है, वहाँ पे update होगे, तो हमें धे सारे काम इस एक button के बीचे करना है, किस button के बीचे, save के button बीचे, अब हमने save पे काम करने है, ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या-क्या required है, save के लिए, save के लिए हमें required है, कि हम procedures बना ले, एक हमारा master में insert करने के लिए और दूसरा procedure हमारे detail में save करने के लिए, ठीक है तो दू हमें procedure required होगे, ठीक होगे, तो SQL Server open हो रहा है, अब होगे, okay, batch 6 में हमारे पास purchase master है और purchase detail है और साथ में बात की हम products को save करेंगे, ठीक है तो यहां पे हमारे पास already कुछ बने हुए procedures है, तो UX की inside detail है, लेकिन में new बना लेता हूँ ठीक है, so purchase master में हमें एक चीज का ध्यान रखना होगे, एक चीज सरफ देखने होगे कि जो हमारा insertion है वो auto increment है, अगर auto increment नहीं होता, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, जिससे हमने last time किया था product कि हम जरू auto increment नहीं था, तो हमने max value उठाके उसको auto increment कर लिए ठीक है, यहां पे हम क्या करते हैं, मैं एक procedure बना रहता हूँ, create procedure msp, usp के साथ already बना रहता, msp insert purchase master, as begin and end, अब यहां पे हमें कौन कौन से parameter चाहिए, मैं वो parameter add कर लेता हूँ, purchase master के अंदर जो भी हैं, ठीक है जो बने भी columns हैं, तो तमाम के तमाम columns को मैं drag हैं, drop करके यहां पे ले आते हूँ, ठीक है, और इनके शुरू में, add to rate का sign, तमाम के साथ मैं डाल दूँगा, जो जो हमें चीज़ें यहां पे शही हैं, 7 की जो type है, यह हमारा biggest है, master यह auto increment था, तो इसको मैं output value बना लेता हूँ, biggest यह हमारा output है, date जो है, वो हमारी as a date time है, date time, remarks जो है, वो हमारा end var charge, 250, supplier code हमारा जो है, वो gradient है, इसी चलाँ total जो है, यह हमारा है, numeric with, 18, 2, other charges, यह भी हमारा numeric है, तो मैं इसी numeric को यहां से copy कर लेता हूँ, paste, other discount, same है, paste, net total भी, same है, ठीक है जी, यहां पे हम आते हैं, अब हमने insert का का काम करना है, तो मैंने आपसे का था, कि हम insert की query भी लिख सकते हैं, और प्लस हम right click करके, script as insert into clipboard, मैंने copy कर लिया और यहां पे paste कर लिया, तो यह database का name लेकर आ जाएगा, जो सीज़े में कुछ रिमूव कर दूँँग, और मैं तमाम जो less than sign हैं, उनको मैंने select किया, और मैंने add the rate प्रेस किया, तो मैं सबके साथ add the rate आ लिया, उसके बाद, यहां से लेकि जहां पर यह सारा यह move करता जाओंगा, one by one, उनकी type मुझे ने चाहिए, क्यूंकि हम रड़ी वो स्वर्छ प्रसीजर्स में और parameter में डाल चुके होए हैं, last time मैंने just take bracket चोल चूल लिया, यहां पर हमने कर दिया उसके बाद में करूंगा कि जो मेरा आईडी है जो आउपट वरियोफल है इसके में कहूंगा जो भी value stored हुई है जो last value stored हुई है यह scalar variable है वो मुझे id को value return कर दे जो मेरे purchase master किया है या मैं max id उटा लो मेरे view कि max id नहीं store हुई है वो मैं उठा सकता हूँ में यहां पर for example में ऐसे कहता हूं max of id from purchase master purchase master से मेरी max id उठा दे जो मेरी इस id को मिल जाएगी और यही मेरा as a output होगा जयदे तर project में याद रखेगा कि हम auto increment का यूज नहीं करते क्योंकि auto increment में sometimes problems आते हैं अगर हम बड़ी प्रोजेक्ट पर काम कर दे हैं और हमें replication और multi servers को आपस में connect करना है तो हम auto increment से फूरी सी दूरी रखते हैं उसको यूज नहीं करते है तो यह already बना हुआ database है इसलिए मैं इसको छेड नहीं रहा कि आपके पास पुराना जो code है कहीं उसमें की problem ना आ जाए ठीक है तो खेर हमने यह बना लिए parameters यह parameter हमारे masters के लिए पास होंगे front end से मैंने execute किया पर हमारा master का हो गया से हम इसी तरह से मैं एक और बना लेता हूँ sales sorry purchase detail msp insert purchase detail तो purchase detail मैं इसी की query बना लेता हूँ insert की clipboard पर ले आया मैंने control R प्रेस किया तांके मेरे जो result box है यह hide हो जाए मैंने यहां से लेकर यहां तक select किया और मैंने paste कर दिया बैसिक्स की query इसमे एड कर दी database और लास में लिए go add करता है यह दू चीज़े मैंने खतम कर दी सेम उसी तरह से मैं आर्ट को प्रेस करके रखा और mouse से drag and drop किया और इसको add the rate sign दे दिया यहां से लेकर यहां तक मैंने copy किया यह मेरी values हैं जो मुझे parameters हैं जो यहां पर चाहिए जो last time मैंने लिख लिये थे अब मैं क्या करता हूँ मैंने parameters को ले आता हूँ shift tab से मैं इनको खतम किया ठीक है यह वाला कामा जो इनके mid में है यह मैं खतम कर दूँगा ठीक है और last key greater than bracket सेम इसी तरह से मैं alt की को प्रेस करके जितने की यह शुरू में काम है मैंने यह खतम कर दिया ठीक है mid का कामा मैं खतम करता जाओंगा सब्सक्राइब इससे हमें फाइदा यह होता है कि column name same as it is हमारे पास आया थे ठीक है और उनकी data type पी हमारे पास आया थे इनको प्रेप्लेस की कर सकते है for example मैंने इंको select किया ctrl h press किया और मैंने यहां पर का कि मैरा जो greater than sign है वो replace हो जाए with empty और जो मैंने selection की हुई है उस selection में से means कि इस selection में से greater than sign empty के साथ replace हो जाए तो मैं मैं replace कर दिया पर 5 प्रेप्लेस हो जाए लास्ट वाले का में कामा remove कर दूंगा इंग सब को मैंने select किया tab press किया और एक indent पने create कर लिए फोड़ी के लिए पर्चेज master ID हमें चाहिए पर्चेज प्रड़क का कोड है उसकी quantity bonus quality पर्चेज cost sale cost total cost discount and net total यह सारी चीजे हम आपक ग्रेड में हैं क्योंकि इसी के हिसाफ से हमने great design किया था अब यहां पर जो हमेरी query है query को में clean up कर लूँ जो extra mess create हुआ है insert की query बनाने में में उसको खतम कर लूँ से हम इसको भी आप replace के प्रूव कर सकते हैं यहां पर हमें output variable की requirement नहीं है तो यह मेरा procedure create हो गया insert purchase detail के लिए तो दो procedure हमने बना लिए msp के साथ usp वाले पुराने हैं ठीक है usp वाले पुराने है remember याद रिखेगा msp insert purchase detail and purchase master तो purchase detail में यह भी लिख सकता हूँ कि जो मेरी purchase cost आई यह purchase cost update हो जाए तो मैं क्या जब तो इसी procedure को यह already बना हुए है तो इसको मैं alter कर लेता हूँ इसी procedure को कि जो मेरी purchase cost आ रही है sale cost आ रही है यह उस product के अंदर update हो जाए तो यहीं पे मैं दुबारा लिखूँगा update product का table set हो जाए purchase cost equal to at the rate जो purchase cost हो और set हो जाए जो मेरी sale cost equal to at the rate जो sale cost हो और plus जो मेरी total stock है equal to total stock plus हो जाए कैचिछ quantity plus bonus at the rate bonus quantity किसके अगेंस्ट वेर code equal to at the rate product code जो मेरी purchase detail के अंदर value जो मेरी purchase cost वो sale cost आई है वो इस product के अगेंस्ट अपडेट हो जाए plus उसकी जो stock balance है उसमें quantity plus bonus quantity यह उसमें add हो गया और मेरे खाल से हमें quantity को चेड़ने के जोट नहीं है वो मुझे जहां तक याद है हम उसको calculate कर रहे हैं run time पर के हमारा opening stock total stock कितना है यह total stock icon को opening stock है और उसके बाद हमने कितनी purchase की और कितनी sale की तो इसको मैं यहां पर commit कर रहे हैं अगर आप यह करना चाहिए तो यह काम आप कर सकते हैं मैंने उसको comment out कर दिया ठीक है तो मैंने सिर्फ purchase cost और sale cost को update कर दिया जो भी मेरी new cost is purchase order के उपर आई है इस product क्या गया है ठीक हो गया मैंने अल्टर कर दिया procedure को तो procedure change हो गया इसके हम पर process ready purchase manager बना हुआ है purchase manager वाला काम जो पुराना inside वाला काम है जो हो रहा है तो मैं क्या करता हूँ date time as a date time इसको variable चाहिए string चाहिए double total cost इसी को use कर लेते हैं पुराने code को मैं नया बना लेते हैं ताहां कि आपका पुराना code डिस्टा बना हो मैं just कहा करता हूँ इसकी एक नई copy बना लेता हूँ यहां से insert purchase master dev expects ठीक है मैंने इसको new name दे गया यहां पर मैं just date time इसको strength चाहिए यहां पर हमारा new procedure name जो हमने दिया था वह आ गया बाकी almost यही चीजे हैं dot parameter ठीक है output का parameter at the rate id और कामा उसकी type है sql db type dot big end type because the big end के हमने से type दे दिया execute non query non query करने के बाद हमारा यहां पर जो scaler ही हमारा खत्म हो जाएगा purchase master id equal to del dot parameter at the rate at the rate id जो हमने last test में काम किया ठीक है otherwise क्या होगा purchase master id हमारी 0 data जाएगा एक चीज़वर हमने new की थी कि हमने यह बार पर रहे चाहिए देने की जोच नहीं है तो मैं इसको delete कर रहेता है यहां पर में direct जो हमारा function है मैं उसको call के लेता हूँ को function जो है वो by default variable भी बनाता है और purchase master id में को तो 0 कर देता है अगर कोई error आता है तो इस case में अगर यहां तक पहुंचता है तो वो इसको return 0 जो sorry copy return 0 नहीं return वो function का नहीं के इस function को इस function की जो value है उसको return करना है as a double value है हमारका सही के ठीक हो कि यह हमारा वोई काम है जो हमने अगर आप को याद हो तो product के अंदर किया था insertion के पुरान यह है ठीक है कि हमने उसकी type दे दी plus उस parameter को पूर दे दी और उसको return कर दिया यही काम हमने purchase manager के अंदर कर दिया तो यहां पर हमने एक काम कर लिया जी उसका master अब यही काम में detail में कर लेता हूं को मैं detail के copy बना लेता हूं और इसका नाम रेता हूं devexpects इस detail को मैं यहां से control x cut करता हूं और उपर वाले के साथ जोड़ तो उंखां के पुराने दो एक जगा हो जाए यह old one and these are the new devexpects के साथ यह भी devexpects यहां के सारी चीज़ें वही है quantity bonus quantity net total तो हमें कोई भी चीज़ चेंज करने की जूट नहीं है सवाए अपने procedure name के हमारा procedure name है msp insert master detail मैंने copy किया इसको और यहां पर आख है मैंने paste कर दिया master detail बाकि हमारे same column जो sorry parameter name है वो same है तो कोई भी change करने की जूट नहीं है ठीक है insert जो है वो एज ही कुछ non query ज़से इतना return करेगी कुछ हुआ है का नहीं हुआ that's it इसकी जो हमें ही पड़ती ठीक है अगर आप insert भी लेना चाहें तो मैं उसके आसर फतम कर देता हूं popp क्योंकि non query जो है वो return करती है integer value ठीक है कि कुछ effect हुआ है के नहीं हुआ अच्छा ये काम हमने कर लिया अब हमें इसको use करेंगे same उसी तरह scope के अंदर ने आया पर आया तो purchase में तो जो भी आपने checks लगाने है वो आप checks लगा लें कि ये value खाली नहों ये नहों वो नहों सारा काम हम item के अंदर कर चुके हुए है तो यहां पे आप same as it is वो checks लगा सकता है तो मैं simple direct काम के उपर आता हूं जहां पर मुझे value चाहिए होगी dim जो हमारा purchase master id as sorry double value है equal to zero काम हम भी करेंगे using जो हम इससे पहले हमने किया था scope as जो हमारा transaction.transactions.transactions.scope जो हमारा होगा transaction scope as a new sorry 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 as a new transaction scope हमारा होगा जो हमारा होगा समताइम एक तो याता है नहीं है transaction.transactions.scope option.require ठीक है जी यहां पर हमने काम करना है कि हमारी master और detail डोनों में अगर कोई error आ जाए तो वो rollback कर जाए अगर ना हो तो तब दोनों को commit करें तो basically जो मैंने काम हमारे जो lecture था I think 6 और 7 था जिसमें हम item collection के insertion और update को इपर काम कर रहते हैं तो वहां मैंने एक चीज़ बताए थी कि हम scope को इसलिए यूज करते हैं एक तो जो हमारे method बने हुए उनके internal scope को अवराइड करता है दूसरी है कि जब हम multiple tables को छेड़ते हैं multiple table में insertion और update हो रही होती है तो उस दौरान किसी भी table में insertion करते हुए अगर कोई error आ जाए तो वह तमाम data को roll back करे तांके हमारी चीजें जिस last जिस state में थी उस state में वापस आजें तांके हमारा data जो है वो खराब ना हो ठीक है तो यहां पर मैंने बनाया मैंने से का purchase जो हमारा oops मेरे spelling mistake है यहां पर purchase master id मैंने से का purchase master id equal to जो हमारा purchase manager है dot insert purchase master devexpects यहां का हमने से कहा देना है date देना है for me dot txt date dot value added value ठीक है जो कि उसके added value है उसके बार me dot txt remark dot text उसके बार हमने supplier call name dot cmb dot इसकी added value अब यह जो added value है यह उसका text नहीं उठाएगा यह उसके अंदर जो selected id है वो उठाएगी उसके वज़ए यह है कि हमने उसका display member और value member assign किया होगा कि display member में अगर added text आप चेक करेंगे तो display member वो होगा जो हमने name का column को display member किया था तो वो display हो रहा है लेकि जिए added value से उसकी value उठाएगे तो हमें जो उसकी value member हमने assign किया था जो I think कोड था supplier code था वो हमें उसकी value return होगा ठेक है हमने added value देजी supplier code उसके बाद total cost वो हमारा me.txt total.text उसके बाद other charges me.txt charges.text me.txt discount.text or me.txt net total.text ठीक होगा यह हमारा काम होगा insertion का master के अंडर कि master में entry 1 जाएगी single entry जाएगी जो हमने पेज जब हम design कर रहे थे form design कर रहे थे तो मैंने बताया था एक हमारे पास header है एक body है और एक footer है header और footer का तालग master से है body का तालग detail से है master entry one time जाएगी date क्या थी supplier कौन था remarks क्या थे और total invoice की क्या value थी अब उस invoice के अंदर कौन कौन से items थे multiple हो सकते है single भी हो सकता है तो उसके लिए हमारा detail के अंदर values जाएगी अब detail मैंने उठानी है grid में से grid run time पे user कोई भी number of items दे सकता है 5, 10, 12 या 1 ठीक है तो यहां पे मैं लगाता हूँ for i as a integer equal to 02 में dot जो हमारा grid जो 1 है dot उसके row count minus 2 अब minus 1 मैंने क्यों नहीं लिखा यहां पे minus 2 क्यों लिखा minus 2 इसलिए लिखा के जब हम row add कर रहे हैं मैंने first row adding शुरू की मैंने उसमें values दा ली तो वो बनी 0 ठीक है लेकिन उसके साथ ही नीचे एक और empty row भी add होगी तो total rows होगी दो 0 और 1 उसको minus 1 के साथ भी कर सकते हैं लेकिन यह minus 2 के साथ जएदा perfectly काम करता है हमने already test किया हुआ अगर इसमें कोई गड़बड़ की तो हम minus 1 करते हैं ठीक है तो उसमें यह होता है एक empty row नीचे add है जिससे उसका total जो row count है वो 2 हो जाएगा अब मैंने तो row 1 के काम किया जिसका row index 0 है लेकिन जो row का count है वो 2 आ रहा होगा तो मैं 2 में से 2 minus करूंगा तो मुझे 0 index मिलेगा क्योंके हमारी जो row है वो 0 based है जो row index है इसका हम काम कर रहे है वो तो 0 based है ठीक है अच्छा अब मैंने क्या करना है मैं एक variable लेपा हूं data row as a data row equal to grid view 1 dot get data row of i जो data row है यह basically हम return कर रहे है data row इससे पहले हम काम कर रहे है data row view के उपर अब मैं row handle से data row उठा रहा हूं तो मेरी row जो i में row है उससे data row मुझे मिलिया ठीक है अब इस data row के तहत मुझे जो values है वो मैं उठाता जाऊंगा और save करवाता जाऊंगा कहां पे purchase manager dot insert purchase detail dev aspects यहां पर में क्या क्या चीज़ सही है master id तो हमारे पास master id आ रहे है purchase master id से उसके बाद product code है product code हमारे पास है column code में है तो मैं लिख जेता हूं और क्योंके row है data row का column index दे दूं या column name दे दूं तो मैं पहले भी कह चुकर हूं कि index हम इसके यूज में करते हैं कि जरह सी गज़बड़ी होगी index आगे पिछे होगी तो किसी column का data है वो किसी database के किसी column में store रहना शुरू हो जाएगा तो इसलिए हम prefer करते हैं कि उसका name use करें ठीक है तो यहां पर हमारे पास है column product code है तो वो है हमारा column code तो उसको control x paste कर रहता हूं यहां पर दूसरा है और column quantity quantity control x paste कर दिया यहां पर उसके बाद है जी column bonus quantity column bonus quantity को में cut करता हूं और ठीक है उसके बाद है column purchase quantity column purchase price है x rs row यहां पर आ जाएगा purchase उसके बाद मैंने कामा दिया तो यह मुझे दे रहा है जी के sale cost की value चाहिए तो मैं इसके कहता हूं column sale price from a control x row उठाओ और उस row का column sale price उसके बाद है तो इसके लिए unbound के लिए मुझे value उठानी है मुझे value उठानी है get जो हमने total value का बनाया था उसमें क्या क्या चाहिए था view चाहिए था view हमारे पास already है grid view अब उसकी कौन सी row i वली row जो अभी loop में चल रही है इस row से data calculate करो जो भी total value बनती है total cost को दे दी उसके बाद दी हमारे पर discount तो यह हमारा column है discount तो मैं column से value उठाऊंगा और उसके बाद मेरे पास है net total net total भी unbound था इसके लिए हमने अलग्छे एक method बनाया था function बनाया था तो हमारा से मैं उठालूंगा net total तो यहां पर क्या चाहिए इसको चाहिए grid view 1 और row जो हमारी आई है वो इस वक्त हमारी रूफ है तो यह काम हमारा हो जाएगा purchase detail में ठीक हो गए detail उतनी दफ़ा चलेगी जब तक उसके अंदर items completing हो जाते तो इसे होता रहेगा यहां पर आके हमने इसे कहा जी के यह जो scope है यह अब यहां पर आप complete कर दो ठीक होगे scope complete हो गया complete होने के बाद अगर यहां तक वह पहुंचेगा तो हम message box show कर रहेंगे पर्चेज़ अर्डर ऋप्रचेज आर्डर सेव्ट सुक्सेस्फुली information कर साइं और सेव्ट तो रहें तक नहीं कुंच ता कोई आरर आ जाए तो हम यही उठाते हैं, copy and paste, save की जगा जाएगा, address, information की जगा जाएगा, exclamation, और इस message की जगा जाएगा, exclamation, in case अगर कोई issue आता है तो वो हम यहाँ पर, save ही ना करने दे, और error हमें display लिकरवा दे कि यह error है, इस वएसे issue आया, इकाम नहीं हो सब्सक्राइगा, हमने procedure लिख लिए, हमने method लिख लिए insert के लिए, insert master के लिए, insert detail के लिए, और हमने form को call किया, main form execute हो गया, purchase पर हमने click किया, यहां पर हम इसे कहते हैं, हम एक value select के पर आपने date, for example, आज की date है, remarks, testing है, supplier, a, b, a, b, c supplier है, ठीक है, और यहां पर मैं आता हूँ, मैं से आता हूँ, हमें tablet लिए, यह वाली, 10 quantity हमने लिए, bonus हमने 5 लिए, discount हमने दिया, 3 रुपिया, और हमने उसके बाद injection लिए, ठीक है जी, यह हमने ले लिए, बारां quantity, 10 to, और हमने discount दे दिया, 0.36, तांके round पर ज़र हो जा, ठीक, यहां पर आगे, other charges हमने डाल दिया, ठीक है, और discount हमने दे दिया, 70 रुपियच, तो 1100 total value बन गी, यह सारी कहानी भी हमने sales पर click किया, DB conversion type DB null value, तो कहां से null value जा रही है, वह हम track कर लेते हैं, उसके लिए मैं आजाता हूँ, यहां पर, break point लगा लेते हैं, check कर लेते हैं कि कहां issue था, okay, save again, f10, using scope transaction required, इसके में हम अंदर से ले जाते हैं, उसके बाद सबसे पहले, date की value आगे, remarks की value आगे, supply की value आगे, total की value आगे, charges आगे, discount आगे, और net total आगे, तो यह हमारा master mfl icon करके इसके अंदर से लाया था, ऐसी कुम सी चीज है, जहां पर इसको issue आया है, insert master create command, date को date की value menu, remarks, supplier code, total cast, div charges, discount, net total id, तो यह save हुई हमारी purchase master id 5, ठीक है, 5 insert होगी, इसके हमारा master ठीक था, अगर हमने, यह scope ना लगाया होता, तो हमारी last row entry की master वाली, वो save हो जाती, और detail में अगर किसी किसम वैशू था, तो detail save ना हो पाती, ठीक है, यहां पर हम आये, हमने row उठा ली, यह हमारे पास row आगी, row के अंदर तमाम के तमाम items आगे, ठीक होगे जी हम इस R को उठाते हैं, और quick watch में चले जाते हैं, हमें कहां पर क्या कैशू आया, zero में, okay, उसका मतब़ है कि column code की value उसमें नहीं उठाए, ठीक है, उस row पे मदर column code की value नहीं आई, तो हमने फिर यहां पर गल्पी की, जब हमने, यहां पर हमने purchase cost को value दे जी, sale cost को हमने value दे जी लेकिन हमने column code को value नहीं जी, कि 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 column code में grid के उपर lookup edit की value change हुई, तो grid view 1 का जो column code है, उसको हमने value नहीं दीजी, column code की, okay, यहां पर आते हैं, मैंने इसको stop किया, मैं run designer मैं में basically जो हमारा inner designer था, उसका मैं name में जो हमारे पास, column edit में, where is the view, where is the view, view के में column देखना चाह रहा हूँ, view में हमारा column है, search code, तो हमने search code की value assign करनी है, grid view, one के, sorry, यहां पर, मैं इसको copy करता हूँ, grid view, यह जो हमारी row है basically, यह उस editor की है, grid editor की, तो उसके अंदर जो column का name है वो यह है, ओ, यहां पर तो sorry, हम data row उठा रहे हैं, तो हमें database से जो value आ रही है वो देनी है, तो database से तो I think code आ रही होगी, लेकिन मैं confirm करना मुनासिप समझूँगा, तांके हमारा error एक ही attempt में gone हो जाए, मैं दूसरी attempt में यहां ना आना पड़े, column code तो इसका field name है code, हमने यह code उठाया है, जो field name है क्या है, यहां पर data row है, तो यह code assign हो जाए, किस को जो हमारा column code है, grid view 1 का उसको, अज़र कोई error आ है, यही copy हो जाए, यहां पर और यह 0 हो जाए, 0, उसको चली जाए, in case अगर यहासा पाढ़ा हो, चलाए, आगे चलता है, हमारा error रिजॉल्व हो गया, क्योंकि हमने उस gadget value change के उपर, यह हमारा column code है, grid view का, उसको हमने value नहीं दी वी थी, assign नहीं की वी थी, कि जिससे product code हमें ने मिल पा रहा था, कि किस product code के एगेंसी operation होने जा रहा है, मैने dates लेक कर ली, आज की date होगी, remarks, testing 1, 2, 3, और supplier हमारा आगा, अंताफ enterprise, उसके बाद हमारे पास यहां पर रहा रहा है, सके बाद, tablet, 10, 5, 10 rupees उसके बाद, injection 600 mg, यहा हमारे पास आगे पाद, जा अंताफ, 5, जा रहां और पाद, गोंने डिसकाँं जा मारे यहा, जिए लिए गोए जी size हमारे आगे 5 rupees समिद्स work 4 teach comer forever its third one hundred 감ikusan onee ब्रेक पॉइन लगाए था हम ब्रेक पॉइं ले जाते हैं यह ब्रेकपॉस arts यहां पर ब्रेक पोई देए यहां ब्रेक पॉइन दे जाते हैं इसको मैं 5 करण से और हमस्तskबूसर अपर चले की मास्ट奇 अब मैं आर के उपर आया मैंने क्विक वाच किया और मैंने चेक किया कि आर के जिरो इंडेक्स में क्या वैल्यू है जिरो इंडेक्स में उस आइटम का कोड है ठीक होगा जो हमारे पर फैले नहीं था अब फाइफ करते हैं दबारे इदर आगे फिर मैं आर के उपर आया और यहां पर मैंने आर पर अब चेक किया कि हमारी दूसरी प्वाड़क कौन सी है फोर जीरो डबल वन ठीक है तो मैंने इस वैसे माइनस टू दिया था कि वो दो दफा है चूंकि यह जीरो है यह वन है और यह त्रो है जबकर सब्सक्राइब यहां है तो यहां पर टोटल रेकड़ आ रहे हैं ठीक है तो तो त्री में से 2 माइनस करोंगा तो मेरे पास क्या है गागा वन हाईगा मेंने 0 & 1 ठीक है अगर हमारे पास edited ग्रीटेबल ग्रीड ना हो तो फिर हम माइनस वन से काम करवाते हैं जब एडिटेबल हो तो आपके एक वैली अक्षर जाती है ओके अब हम जड़ा डेटबेस में आते हैं और हम वेरिफाइ करते हैं कि जो हमने अभी चीज़ें डाली हैं वो सही माइनर में पहुंची है का नहीं पहुंची है मैंने में कीरी करता हूं Select Sparic from Purchase Master इसमें हमारे पास 6 आइटम आया Testing 123 के साथ Supplier 423 अंड़ था Total बना 3180 और हमारे पास आया करेकता हूं कि यह हम उसको देख सकें कि यहां पर है मापर वैल्यू है 3180 3180 फाइफ चार्जर से 85 हमें डिसकांट यह 3100 यह तो हो गया हमारा Master का काम complete अब हम आयते हैं Purchase Detail में where Purchase Master ID equal to 6 अमें बाक्तियों से concern नहीं है कि मने 6 ID पर काम किया तो मुझे 6 के उपर देखना है कि क्या value है 6 के उपर हमारे पास 2 products है मैं इसको कोड़ा से रांसरी फुल कर लेता हूं और यह यह जा चलिया उसके बार दूसरा हमारा item है था 401150 उसकी quantity है 5 bonus है और उसकी purchase price 4083 और 2483 sale है 2041 1.50 discount and 2040 तो यह हमारी detail और master tone of values accurately save होगी database तो यह हमारा था total purchase order जिस पर हमने grid view के थूँ उसके designing की उसको थोड़ा सा उपसूरत बनाया easy बनाया और थोड़ी से हमने coding की जिससे हमारी summary हमें यहीं पर नजर आना शुरू होगी हमारे total item कितने है ठीक है total हमारी कितनी बनी value उसमें से discount कितना हुआ net total कितना बना हम net total में से further कितने charges और discount हुए यह सारा काम हमने procedures लिखे procedures के पर हमने methods बनाये उसकी business class के अंदर हमने इसको save किया और हमारा यह सारा काम purchase हमारा यहां पर हो गया अब हमारा जो next काम होगा next काम में हमें sale के उपर काम करेंगे कि हम sale कैसे करते हैं sale में भी almost design यह होगा supplier के जगा हमारा customer आ जाएगा उस customer का नहीं हम select करेंगे date select करेंगे और उस से related fields होंगी वह important करेंगे सेम इसी तरह से grade हम डालेंगे इसमें purchase price के बजाएगा sale price आ जाएगी थोड़ा सा कुट्रे के काम हमें extra करना पड़े वह हम करेंगे सेम इसी तरह से total होगा net total होगा discount होगा यही almost सारी चीज़े होंगी सिर्फ उसमें फर्क किसी चीज़ कहाएगा फर्क ही आएगा कि जो आपकी insertion अभी जो आपकी purchase master के अंदर जाके हो रही है यही insertion आपकी sale master और sale detail में हो रही होगी simple is that अब purchase master में हमारे पास supplier का code जा रहा है और sale master में हमारे पास client का code जा रहा होगा उसमें यही detail होगी सिर्फ जो चीज़न चेंज हो रही होगी वो यह हो रहा होगा कि हमारा जो data save हो रहा है वो differently होगा अगर मैं चाहूँ तो इसी form के हम copy बनाएंगे और इसी form just यहां पर supplier के बजाए populate कर वा लेंगे हमारे जो client है उसी form के हम एक duplicate copy बनाएंगे और जो काम हमने designing के ओपर किया था वो हम time waste नहीं करेंगे और डारेक्ट इसके code में आएंगे और कोड भी कौन सा save वाला code होगा कि वो आपका insert करे sale master and sale detail पे उस सरे related हम जो procedure लिख रहे है जो procedure हम लिख रहे है